आज मैं आपके साथ पत्ता गुबी की एकदम नई और इंट्रेस्टिंग सी रेस्पी सेयर करने वाली हूँ उसके सामने आप मटन, चिकन और फिस खाना भी भूल जाओगे यह इतनी अच्छी लगती है सब जी फ्रेंट कि अगर आप एक बार इस रेस्पी को बना लोगे तो गारेंटी है फ्रेंट कि हफ्ते में चार दिन आप इसे ही बनाना पसंद करोगे तो चलिए फटा-फट से इस मज़ेदार सी रेस्पी को स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है पूजा और आप देख रहें किचन बंडार यूट्यूब चैनल इस रेस्पी को बनाने के लिए मैंने यहां पर एक पत्ता को भी लिया है जिसे मैंने अच्छे से धूल कर साप कर लिया और इसके ऊपर वाले छिल्गे को हटा दिया है अब हम इसके डंठल को अब हम क्या करेंगे कि इसके एक-एक पत्ते को अलग करेंगे साउधानी से अलग करें जिसे की पत्ते टुटे ना हमें इस रेस्पी के लिए खड़े पत्ते चाहिए इस तरह से मैंने यहां पर कुछ पत्तों को अलग कर लिया है इसके लिए आपको फ्रेस पत्ता को भी कह ही इस्तेमाल करना है अब हम इसके जो मोटे वाले ये पार्ट है इसे हमें नाइफ की मदद से कट करके हटा देना है तो सारा इसी तरह से हम कट करके हटा लेंगे अगर इसमें ये डंठल रहने देंगे तो आपको दिक्कत होगी बनाने में इसलिए आप इन मोटे डंठल को कट करके हटा दे यहां पे हमने सारे डंठल को कट करके हटा लिआ है यहाँ पे लिए है लिए हमने एक बाउल और इसमें हम ले लेंगे तीन बड़ा चमच बेसन आप बेसन यहां पे मोटा पतला जो भी हो ले सकते हैं और साथ हम इसमें कुछ चीज़े एड़ करेंगे जिसमें मैंने लिया है 8 छोटा चम्मच अध्रक लशन का पेष्ट। अगर आप यहां पर लशन नहीं खाते हैं हैं तो क्योगी है आद्धा चोटा चम्मच हल्दी पउडर। अधा छोटा चम्मची मैं यहां पर हिंग डाल दे Judeحد है इससे हम फ़िवर प्रेंट अठा चम्मच खड़ा जीरा डाल देंगे और साथी इसमें आधा चम्मची ने यहां पर अज्वाईन लिया है पशेट के अलाया है तेस्ट के अगोंग घ। gli थोड़ा झाले पानी अलगे और यहां बेटर करने पैटर। hair abuse लेंगे काड़ाтор ना ही बहुत पतला आय। सब्सक्तारुत। अब मेन ऄच्छा का बेटर चाहिए नहीं बहुत गाड़ा और नहीं बहुत पतला यहां पे लिया है मैंने पत्ता को भी और इसे हम हाथों से इस तरह से फ्लेट कर देंगे अगर तूट जा रहा पत्ता को भी तो कोई दिक्कत की बात नहीं है और जो हमने बेशन का बेटर पतायर किया इसके उप फोल्ड करके और एक साइड से फोल्ड कर लें थोड़ा सा लास्ट में हम बेशन लगा देंगे जिससे की चिपक ज्या अच्छा से बस इसी तरह समिहां पे सारा बना लेंगे चली मैं आपको एक और बना कर दिखा देती हूं बहुत ही असानी से बन जाता है और जो सावन मे ज़ी नहीं है तो इस तरह से बना सकते है और इसका टेस्ट launch yi की तरह लगता है अब इससे चया है तो बीना दो Coë साइड से फोल्ड किये भी इस तरह से बना सकते है लिए इहां पे हमने सारा बना लिया है तो मैं आपको इस रेस्पी को दो तरह से बनाना दो से तीन बड़ा चमच दही, आपको यहाँ पर फ्रेज दही का हिस्तेमाल करना है, खट्टी वाली दही का नहीं, अब हम इसमें कुछ मसाले लेंगे, जिसमें एक छोटा चमच धनिया पॉडर, एक छोटा चमच लाल मिर्च पॉडर, आधा छोटा चमच हल्दी पॉडर, और थोड़ी सी कसूरी मेथी, तो इसे क्रस करके हाथों में डाल दे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड, जरूर डालिएगा, आधा छोटा चमच दाल देंगे, काली मिर्च का पॉडर, और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यह थोड़ा सा थिक ल और में पर डंग उने के लिए पहले से रख दिया है मैंने यहाँ सससो तेल का इस्तेमाल किया है इससे इस रेश्पी में और भी अच्छा टेष्ट आता है, अगर आप सस्थी नहीं खाते हो जो भी तेल उसमें इसे बना सकते हैं, और इसमें पत्टे को भी को डाल के लाद इहां पर जो बेशन बच गया था उसमें पत्ते को भी आच्छे से कर लेंगे ने समें गर्मा करम तेल में डाल देंगे अपको बना सकते और इस तरह से भी और इसे भी ऑप अपको अर्वी आच्छे से उलटते हैं को दो चमच की करिब हमने इसमें तिल पने दिया है और हम इसमें डाल देंगे आथा चोटा चमच कहड़ा जीरा और जीरा के चटकते ही यहाँ पे मैंने एक चोटे शाइज के प्याज दिया यिसेänner फाइन चॉप कर लिया है प्याज को खुल गुया है तभ इस स्टेज पीं डालो दें जीवेश धाय को फिस नहीं जूब लेंगे जिससे की अधरक लसन की कच्छापन मुझें और अगर जाया तो इस टांब गैस के फ्लेम को लो रखियागा फ्रेंड नहीं तो दही फड़ सकती है और दही को हमें लगातार चलाते रहना है जब तक कि इसमें बॉयल ना जाए नहीं तो दही फड़ सकती है यहां पर दही में बॉयल्ड आ गई है तब हम इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकोडिंग नमक डाले और साथ ही मैंने यहां पर दो हरी मिर्च लिए जिसमें मैंने बीच में कट लगा लिया है और इन सब को डालके हम मसाले को 2-3 मिनट के लिए भूनेंगे या त इतनी ग्रेवी रखनी हो उससाब से डाल सकते हैं और साथ ही हम इसमें डाल देंगे अधा छोट अचम में के गरम मसाला मिला दे इन सब को और इसमें हम एक बॉयल्ड आने तक इसे पकने देंगे तो यहां पर यह देखे फ्रेंट हमारी तरी में बॉयल्ड आ गई है तो ए दो मिनट के लिए पकने देंगे उससे ज्यादा नहीं तो लीजे फ्रेंट दो मिनट बार हमारी सबजी बनकर तयार है और इसका लुक देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है आप इसे चाबल के साथ खाए या रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है तो आपको हमा आपको हमारी से अच विए झादी के साथ एाट अच्मारी फ में अच्छा र्याओiece थी लगती है तो लीजेशन है और रहले हैं मारी से उनी उनरे खाए अवोँ वडिशी यंच्छा रवैको